वो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अब हम पेंट को ओपन कैसे करते हैं? ये आपका सर्च एरिया है। सर्च एरिया में आप ms.paint लिखोगे। ms.paint एंटर किया हमने। तो ये ms.paint open हो गया। इस पर हम डबल क्लिक करेंगे तो हमारा ms.paint की जो स्क्रीन है वो ओपन हो जाएगी। नाउ फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल ये आपको जो फ्रंट ऊपर दिख रही है, इसको कहते हैं ribbon. That one is called ribbon. इसमें थ्री ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, फ़ाइल, होम और व्यू। जब हम फ़ाइल को ओपन करते हैं तो हमें न्यू दिखता है। न्यू हम जब न्यू पेंट बनाते हैं। ओपन जब हमें बने हुए डॉक्यूमेंट को, को ओपन करना हो। सेव जब हम इसको सेव कर लेते हैं पिक्चर को एंड सो ऑन। अब ये हम होम जब ये होम के टैब एक्टिवेट है, इसमें पेस्ट आपका टेक्स्ट टूल, जब भी हमने देखना हो कि ये कौन सा टूल है, ये हम टूल के ऊपर लेके गए, जब कर्सर वहाँ पे आ गया तो वो बता देगा कि ये पेंसिल टूल है, इसमें हमें फ्री फॉर्म कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। ये कौन सा टूल है, ये फिल विद कलर है, इससे हम क्या कर सकते हैं, ये भी बच्चा इससे खुद पढ़ के खुद ही वो चीज अफेक्ट कर सकता है। इसमें कुछ नाम लिखना है या कोई टेक्स्ट एड आउट करना है तो हम ये टूल एड आउट कर सकते हैं। ये इरेजर टूल बोलते हैं इसको, बोलते हैं कलर पिकल। मतलब मान लो पहले कोई इमेज है, हमने उस इमेज का कलर कोई पर्टिकुलर कलर लेना है, मिक्सिंग नहीं करनी, उसको कलर पिक करके यूज कर। जूम टूल पिक्चर को जूम करने के लिए, ब्रशेस और ये सारी शेप्स, लाइन, सर्कल, ओवल जो बनाना है, और जो जो कलर पिक्चर में अफेक्ट कर फिल करने हैं, दैट इज कॉल्ड कलर। अब मान लो कि हमने टेक्स्ट को पहले बच्चे को ये चीज समझा दी कि किसको किसको क्या क्या कहते हैं, that is one, that one is called, ये वाले कलर को कहते हैं रिबन। और ये जो व्हाइट पेज आपको दिख रहा है इसको कहते हैं ड्राइंग एरिया। क्या कहते हैं? Drawing area. नेक्स्ट, अब कोई भी चीज जब करते हैं, ऐसे एरो नीचे बना आता है, उसको हम क्लिक करते हैं तो नीचे लेटर ऑन फर्दर ऑप्शंस निकलती हैं, बहुत सारी ऑप्शंस निकलती हैं, उसको बोलते हैं हम ड्रॉप डाउन मेन्यू। क्या बोलते हैं? Drop down menu. अब ये भी है ड्रॉप डाउन मेन्यू, ब्रशेज में भी ड्रॉप डाउन मेन्यू मिल जाएगा, ये बहुत सारे खुल रहे हैं। साइज में भी आपको ड्रॉप डाउन मिल जाएगा। मतलब किसी भी एरो पे जब हम क्लिक करते हैं लेटर ऑन फर्दर ऑप्शंस खुलते हैं, that is called drop down menu. उसके बाद बच्चे को बताइए फर्स्ट ऑफ ऑल कि बच्चे को लिखना कैसे है। टेक्स्ट टूल पे गए हम, इसको एंटर किया, हमने अपने बॉक्स बनाया और जो भी टाइप करना है अल्फाबेटिक की से, एबीसी वाली की से हमने उसको प्रेस किया। मान लो हमने लिखना है Veronica, V E R O N I C A, यहाँ से टाइप करा और ये मान लो बहुत छोटा है और हम इसको कैसे बड़ा करेंगे, टेक्स्ट वाली टैब पे जाके एट वाले वेन्यू पे जाके जितना भी इसका साइज बड़ा करना है उसको तो ये क्या हो जाएगा? आपका वो टेक्स्ट लिख हो जाएगा। अब हमने इसी टेक्स्ट को कॉपी करना है, मतलब हमने यही चाहते हैं कि वेरोनिका बार बार लिखा आए, मतलब एक बार नहीं, हमने टेन टाइम्स सेम चीज लेनी है, तो उसे हम क्या कॉपी कर लेंगे। अब इसकी शॉर्टकट की होती है, पहले जिस चीज को हमने कॉपी करना है, चाहे वो वर्ड है चाहे वो इमेज है, उसको सिलेक्ट करो। सिलेक्ट हम किससे करते हैं वेरोनिका? कंट्रोल प्लस ए।
Control A.
वो ब्लू कलर का हो गया। ब्लू करने के बाद दोनों कीज को इकट्ठे करो, control Control C press किया और कंट्रोल सी प्रेस करने के बाद एंटर किया हमने और control V, control V press करो, कंट्रोल वी प्रेस करो।
Control C.
अब वेरोनिका लिखा हुआ था। अब।